हेलो फ्रैंड्स आज मैं आपको सिखाऊंगी राश पुति शूट कटिंग करना अस्तरवाला तो वैसे मेंने एक अस्तरवाला सूट कटिंग किया हुआ मेरे चैनल पर डालबा है तो यह जो लेंगा सी लवा आता है उसमें हम अस्तर कैसे कटिंग करें तो आप मेरा वीडियो पूरा देखना बहुत आसान है, तो हमें सबसे पहले लहंगे को इस तरह से फॉल्ड करना है, जो सिलावा लहंगा आया है, उसे हमें इसी तरह से फॉल्ड करके अच्छे से, देखे जिस तरह मैंने किया है, तो अभी मैं मेजर्मेंट लेके अस्तर कटिंग कर रही हूँ, तो मैंने दो पार्ट्स में अस्तर को कट किया है तो अभी हम इसको फॉल्ड कर देंगे और इसके उपर हम वो लहंगा रखेंगे इसको हम इसके उपर रखेंगे जो भी एक्ष्ट्र कपड़ा है और उपर की जो हमारे लहंगे की जो लंबई है उसे भी हम कट करेंगे तो अभी जो इसके एक्ष्ट्र कपड़ा है अस्तर का वो भी हम कट कर देंगे इसको फॉल्ड करके इसके उपर रखेंगे बहुत ही आसान तरीके से आप अस्तर वाले पौशाक सिल सकते हो तो यह जो एक्ष्ट्र कपड़ा है इसे हम कट कर देंगे इस तरह से आप कटिंग करोगे तो बहुत अच्छे से आप सिल दोगे पौशाग अस्तर वाले तो यह जो एक्ष्ट्र कपड़ा है मैंने कट कर दिया है और हमारे लहंगे में जो मगजी है वहां तक हमें अस्तर लेना है आपको दिखा रही हूँ यह जो कली है इस लहंगे की बिल्कुल इसके मेजर्मेंट के हिसाब से हमें कट करनी है नहीं तो हमारे लहंगे में अस्तर अच्छे से नहीं हम डाल सकते यह जो पूरी जो मगजी की जो मेजर्मेंट लिए हमेंने उसी तरह से आपको कटिंग करना है और अब हमारे लहंगा कट हो गया है इसको तो हम रख देंगे एक तरफ और अब यह कपडा बच्चा है इसमें से हमें कुर्ती का कपडा निकालना है और कांच लिका तो मैं कुर्ती का मैजरिमेंट लेके कुर्ती का कपड़ा कटिंग कर रही हूँ मैंने मैजरिमेंट ले लिया है तो बस हमें सबसे पहले अस्तर वाली पोसाग में अस्तर को ही हमें अच्छे से कटिंग करना है अभी हम इसको जो फोल्ड करके जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हम कट करदेंगे बेर दोनों पार्स बराबर रखने हमें गय これ और मैं यह से लेखिए मैंने कुर्ति को कटिंग कर दिया है और अभी मैं यह आस्ति ने काच्छ लेकी तो इसको भी मैंने कर दिया है कटिंग अभी हम इसका वर्क वाला कपड़ा लेंगे इससाथ में आई है जोड की मगजी पोसाक की लहंगे में तो लगी वी है मगजी अगर लहंगे में नहीं लगी हुई थी तो एक मीटर मगजी आती तो अभी मगजी में निकाल दी है और इस कुर्ती को जो हमने अस्तर कट करके रखा था वो इस अस्तर को इसके उपर रखके वरक वाले कपड़े को कट करना है और इसमें उल्टे सीधे का बहुत ध्यान रखना पड़ता है बिल्कुल आराम से कटिंग करें तो अभी मैं इसके दो पार्ट कर रही हूँ जो एक पिछे का भाग होगा और एक आगे का तो मैं अभी ये पिछे का भाग कट कर रही हूँ कुर्ती का हमें अस्तर अगर अच्छे से कटिंग हो गया तो पोसाग बहुत अच्छे से कटिंग हो जाती है और अस्तर का कपड़ा होता है उससे थोड़ा सा ज्यादा हमें वारेक वाला कपड़ा रखना है थोड़ा ज्यादा रखना है तो अभी इसको हम fold करके रख देंगे ये पीछे का भाग है कुर्टी का और अभी हम आगे का भाग कट करेंगे ये है आगे का भाग इसको भी हम उसी तरह कट करेंगे जिस तरह हमने पीछे का भाग किया है तो हमारे मेजरमेंट के हिसाब से हमें जो अस्तर का कपड़ा है उसका हमने मेजरमेंट लेके अच्छा एक सूट कटिंग कर दिया है और जो उपर वाला भाग होता है वरक वाला उससे हमने देखो ज्यादा कट किया है आप देख सकते हो तो उसको हमें ज्यादा कटिंग करके कपड़ा थोड़ा सा ज्यादा रखना है शिलाई में हमें अच्छा फिनिसिंग मिलता है शिलाई करने में अगर थोड़ा सा कपड़ा इदर उदर हो जाए तो बस हमारा सुट अच्छे से नहीं सील सकते हैं तो मैं थोड़ा ज्यादा रखती हूँ आपको भी ज्यादा रखन तो अभी हमारा आगे का भाग की कट हो गया है कुर्थी का इसको भी मैं फॉल्ड करके रख दूँगी अभी हम कांचली कट कर रहे हैं तो यह है कांचली के आस्तिन कांचली के आस्तिन हम कट करें उस वक्त हमें पूरा ध्यान रखना है एक हाथ की कटिंग हो जाती है कभी कभी तो इसका हमें पूरा ध्यान रखना है क्योंकि इसमें खरकी होती है तो मैंने अस्तर की ही खरकी कट कर देती पहले से ही तो बस मैंने पहले कट की है अगर आपको आदत नहीं है राधन सिलने की तो आप सब सबसे बाद में जो है खरकी ये कटिंग करें तो इससे क्या होता है आपके जो अस्तरवाले आप आपसाक सिलोगे तो आप उल्टा सिधा नए कट करवाओगे नए तो आप से एक हाथ की आस्तिन बहुत बोलते हैं कि हो जाती है तो उसी तरह से मेंने खरा की पहले कट कर दिये पर आपको नहीं करनी है जब आपसिलो उसी वक्त करनी है तो मैं जिस तरह वो कट की है आज दिन इसको भी उसी तरह कट करना है और अगर आप याद रख सकते हो तो पहला कट कर सकते हो यह देखी दोनों हाथ की है, सामने रखें, तो इस तरह से दिखनी चाहिए, तो अभी हमारे कांचली कटिंग हो गई है, और इसके जो टुकी है, वो मैं कटिंग कर रहे हूँ, अस्तर की तुम्हें निकर दी थी, अभी इसके जो उपर का भाग है, ये सब कर रहे हूँ, तो बस इसी तर से जिस तरह से हम बलाव सेलते हैं, थोड़ा साइस में दिमाग ज्यादा लगता है, बलावच के तो फर्मे होते हैं, तो हम अच्छे से कटिंग कर लेते हैं, पर रास्पूति सूट के कोई फर्मे नहीं होते हैं, हमें मेजरमेंट लेके ही सेलना पड़ता है, तो कांचली भी रड़ी हो गई है, यह भी cutting हो गई है, अभी हम मगजी को कट करींगे, तो यह देखे, यह आदा मीटर है, यह पूरी जोड में बराबर आ जाएगी, लेंगे में लगी वी हैं, तो इसको हम चौकोर कपडा बनाएंगे, और तीकोन में इसको हम कट करेंगे, निस को कि जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे कट कर देना है एकदम अच्छे से हम मगजी कट करेंगे तो हमारे मगजी बहुत अच्छी फिनेसिंग आएगी जब हम से लेंगे जितना हम कटिंग आराम से करेंगे उतना ही हमारा ड्रेस अच्छा सिल पाएंगे तो एक बाग को मैंने कट किया है और यह दूसरा है तो यह मगजी हम समेट के रख लेंगे करीब पांच-छे मीटर मगजी हमें चाहिए पूरे जोड में तो इस तरह से आप भी कर सकते हैं पूसा कटिंग मगजी हमारी कटिंग कर दिये हमने और मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरी चैनल को लाइक सस्क्राइब करें अपने फैमली में हमें आगे शेयर करें और अगर आपको सिलाई के बारे में कोई भी पूस्ताच करनी हो तो कमेंट्स करें मिलते हैं अगले वीडियो में थैंक यू